नहीं कोई नहीं, कर लेना तो मतलब एक्चुअली मैं तैयारी करके टेस्ट देने जाएंगे और फिर भी नंबर नहीं आएंगे तो अच्छा लगेगा उनको। ठीक, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, करने दो भाई, करने दो। यस, तो कल अपन लोग ये देख रहे थे कि अगर हमें बातचीत बांध पोटेंशियल एनर्जी का एक्सप्रेशन दिया हो तो वहां से फोर्स तक कैसे पहुंचा जाता है। क्या याद आ रहा है आपको? हमने देखा था कि अगर हमें potential energy in a space in terms of x, y और z दिया हो तो हमें वहां पर तीन स्टेप्स फॉलो करने होंगे, मतलब तीन बार पार्शियली डिफरेंशिएट करना होगा पोटेंशियल एनर्जी को, एक बार x के रिस्पेक्ट में, एक बार y के रिस्पेक्ट में और एक बार z के रिस्पेक्ट में। क्या ये बात याद है सभी को? तो देखिएगा अगला सवाल आपके लिए स्क्रीन पर कि मान लीजिए पोटेंशियल एनर्जी आपको दी हुई है x square y plus x y square, आपसे पूछा जा रहा है find force at 1, 2, -1, sorry 1, 2, only x and y coordinates। आपको फोर्स फाइंड आउट करना है 1, 2। क्या सॉल्व हो गया? क्या कितना आ रहा है? यस, कौन बताएगा आंसर? क्या आ रहा है बताओ, जल्दी बताओ। मेरे हिसाब से 2xy, तो x की वैल्यू 1 और y की वैल्यू 2, कितने का 4 -4 i cap आ रहा है। ओके let's see, देखते हैं। देखिए अगर अपन को x component find out करना है, लोग यहाँ पे जनरली क्या मिस्टेक करते हैं वो सुन लेना।
अगर मुझे x component find out करना है तो वो सिर्फ x square y को ही पार्शियली डिफरेंशिएट करते हैं। X square y को पार्शियली डिफरेंशिएट करोगे तो ये आपके लिए बन जाएगा क्या, 2xy। क्या बन जाएगा, 2xy। लोग कहते हैं ये x component आ गया, क्यों भाई अगला वाला टर्म नहीं करोगे? नहीं नहीं सर यही करेंगे ना, क्योंकि ये पहले लिखा हुआ है तो यही आई बताएगा। ये पोटेंशियल एनर्जी है। क्या है ये? पोटेंशियल एनर्जी है। तो यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी के पूरे एक्सप्रेशन को आप पार्शियली डिफरेंशिएट करेंगे विद रेस्पेक्ट टू x। तो यहाँ पे सिर्फ 2xy नहीं आएगा, आप इसे भी पार्शियली डिफरेंशिएट करेंगे। x के रिस्पेक्ट में करेंगे तो बताइए आगे क्या आएगा, y square. Yes और नो? सिमिलरली अगर मैं आपसे पूछूं y component के बारे में, तो क्या आप ये कहेंगे कि x expression को पार्शियली डिफरेंशिएट कर दीजिए y के रिस्पेक्ट में। जब आप y के रिस्पेक्ट में करेंगे तो x square y ये क्या बन जाएगा, x square, और x y square को करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, 2xy। अब यहाँ पर आप x और y की वैल्यूज पुट करें तब आपको x component मिलेगा। ठीक है, कितने लोगों ने सही किया था? नहीं आया समझ? पक्का? ठीक है, अगला क्वेश्चन लिखिएगा। आपको जो पोटेंशियल एनर्जी दी हुई है that is 5r square. R जो है ना, r, ठीक है, ये है डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन। ये क्या है, डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन। आपसे बोला जा रहा है find F vector. Potential energy आपको 5r square लिखा हुआ है, r is the distance from origin. आपसे बोला जा रहा है कि आपको ये बताना है कि फोर्स क्या होगा। बहुत आसान है। अगर फोर्स का मैग्नीट्यूड लिखना चाहूंगा ना, मैग्नीट्यूड क्या लिखना चाहूंगा, मैग्नीट्यूड। मैग्नीट्यूड तो ऐसे लिख दूंगा माइनस के du by dr। तो मेरे हिसाब से तो सभी का आ गया होगा -10r। लेकिन सिर्फ इतना लिख करके काम चलने वाला नहीं है। ये तो मैग्नीट्यूड है, ये तो क्या है, मैग्नीट्यूड है। जब आप यहाँ पे वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे, किस फॉर्म में, वेक्टर फॉर्म में, तो आपको ऐसे लिखना होगा -10r into r cap.
R cap is a unit vector in the direction of r। ये समझ में आया? यस और नो? मतलब हम ये कह सकते हैं कि हमारा जो फोर्स वेक्टर है ये इस तरीके से लिखा, लेकिन आर कैप को लिखने का तरीका देखो क्या लिखोगे, -10r into r vector upon r। क्या यूनिट वेक्टर को लिखना आता है? एक यूनिट वेक्टर को लिखने का तरीका है vector divided by its magnitude. तो यहां से ये टर्म कैंसिल आउट होगा और आप फोर्स वेक्टर को इस तरीके से लिखेंगे, that is what, minus के 10 r vector. This will be the correct. सिर्फ 10 r बोलना सही नहीं होगा, ठीक। इस केस में क्या होगा, 10 r vector. वो तो चलो किस्मत अच्छी है यहाँ पे आर ही है, मतलब ये आर क्यूब होता, क्या होता, आर क्यूब होता, तो तुम्हें समझना होगा उस केस में ये वाला टर्म भी बनता, ठीक है। तो ये गलती हो जाती है, लोग इसको नहीं लगाते, सिर्फ मैग्नीट्यूड निकाल करके आगे बढ़ जाते हैं और पहला ऑप्शन मैग्नीट्यूड ही दिया होगा, आगे आर कैप का मल्टीप्लाई नहीं करते, लेकिन आर कैप का भी मल्टीप्लाई करेंगे। समझ आ गया भाई? आगे बढ़ते हैं। Next topic about nature of equilibrium. जब भी चर्चा होती है इक्विलिब्रियम की तो समझ में आता है इक्विलिब्रियम का मतलब है कि बॉडी के ऊपर जो नेट फोर्स है वो नेट फोर्स क्या होना चाहिए, जीरो। If I say equilibrium तो इक्विलिब्रियम का मतलब बॉडी पर नेट फोर्स क्या कर देना भाई, जीरो। लेकिन अब हमने इक्विलिब्रियम को फर्दर तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया है ऑन the basis, एक स्टेबल, एक अनस्टेबल और तीसरा वाला न्यूट्रल। मतलब मैं यहाँ पर तीन अलग अलग तरीके के इक्विलिब्रियम्स की चर्चा करूंगा, स्टेबल, दूसरा अनस्टेबल और यहाँ पे last one is neutral. Body अगर इक्विलिब्रियम में है और आप ये चेक करना चाहते हैं कि उसका नेचर कैसा होगा, नेचर मतलब वो स्टेबल होगा या अनस्टेबल होगा, तो उसे चेक करने का तरीका ये होता है कि बॉडी को उसकी इक्विलिब्रियम पोजीशन, उसे मैं मीन पोजीशन भी बोल सकता हूँ, उसे उसकी मीन पोजीशन से स्लाइटली डिस्प्लेस करिए। क्या करिए, स्लाइटली डिस्प्लेस करिए, ठीक है। अगर आप 3D में बात कर रहे हैं तो जब भी हम इक्विलिब्रियम की बात करेंगे तो सबसे पहले हमें ये बोलना पड़ेगा कि आप किस एक्सिस के अलोंग देखना चाह रहे हैं। जैसे मैंने कहा कि मैं इक्विलिब्रियम एक्स एक्सिस के अलोंग देखना चाहता हूँ, मतलब इक्विलिब्रियम एक्स एक्सिस के अलोंग देखने का मतलब ये है कि मैं यहाँ पर नेचर ऑफ इक्विलिब्रियम चेक करना चाह रहा हूँ। मैंने कहा बॉडी पर नेट फोर्स क्या है, जीरो। क्या बॉडी इक्विलिब्रियम में है या नहीं?
अब अगर बॉडी पर नेट फोर्स जीरो है तो अगला सवाल यह है कि वो इक्विलिब्रियम का नेचर क्या होगा। तो मैंने कहा कि बॉडी को एक्स एक्सिस के अलोंग डिस्प्लेस किया, क्या किया, एक्स एक्सिस के अलोंग डिस्प्लेस। उसको डिस्प्लेस करने के बाद हम ये चेक करेंगे कि वो बॉडी जो है वो वापस अपनी मीन पोजीशन के टुवर्ड्स आ रही है या वहां से दूर जा रही है या फिर कहीं भी नहीं जा रही। That will decide कि उसका नेचर किस तरीके का होगा। जैसे कि स्टेबल इक्विलिब्रियम बहुत सिंपल सा एक एग्जांपल से मैं समझा सकता हूं। मान लीजिए इस तरीके का हेमिस्फेरिकल बाउल है जनाब, और इस हेमिस्फेरिकल बाउल के अंदर यहाँ पे एक पार्टिकल है, यह भी रेस्ट पे है, इस पर नेट फोर्स क्या है, नेट फोर्स क्या है, जीरो। अरे यस और नो, ठीक है। अब अपन लोगों ने क्या किया, इस गिवन बॉडी को यहां से स्लाइटली डिस्प्लेस किया। क्या किया, स्लाइटली डिस्प्लेस किया। हम ये चेक करना चाहते हैं इक्विलिब्रियम किस तरीके का, तो स्लाइटली हम इधर डिस्प्लेस किए। एक बात बताओ, जैसे ही डिस्प्लेस करके रिलीज करोगे what will happen, क्या ये वापस नीचे आना चाहेगा? क्यों वापस नीचे आएगा? क्योंकि डिस्प्लेस करने के बाद इस पे जो भी रिस्टोरिंग फोर्स डेवलप हुआ होगा वो फोर्स इस तरफ लग रहा होगा, जिसकी वजह से क्या ये वापस आना चाहेगा। तो ऐसा इक्विलिब्रियम जिसमें बॉडी को डिस्प्लेस करने के बाद बॉडी दोबारा से अपने मीन पोजीशन पे आना चाहती है, ऐसे इक्विलिब्रियम को क्या बोला जाएगा, स्टेबल। ठीक, इसी का जस्ट उल्टा, जैसे कि ध्यान से देखना, ये लाइक this, ये रहा बॉडी, मैंने इस बॉडी को स्लाइटली डिस्प्लेस किया, क्या किया, स्लाइटली डिस्प्लेस, यह है मीन पोजीशन, यहां से थोड़ा सा जैसे ही आगे डिस्प्लेस किया, क्या लगता है वापस लौट के आएगा? जैसे ही मीन पोजीशन से स्लाइटली डिस्प्लेस किया तो अब ये भाग जाएगा यहां से, तो इसका मतलब ये भाग गया, इसका मतलब ये हुआ कि जिस डायरेक्शन में डिस्प्लेस किया उसी डायरेक्शन में इस पर फोर्स लग गया। अरे वापस आना और वापस ना आना ये इस बात पर डिपेंड करेगा ना कि डिस्प्लेस करने के बाद उस पर फोर्स किस डायरेक्शन में लग रहा है, यस और नो। जैसे कि पहले वाले केस में मैं ये कहूं कि यार मैंने बॉडी को इधर डिस्प्लेस किया और छोड़ा, ये वापस आ रहा है, तो फिजिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर कोई आपसे सवाल पूछे कि भैया ये वापस क्यों आ रहा है, तो आप कैसे एक्सप्लेन करेंगे? हम ये कहेंगे कि पार्टिकल को जिस डायरेक्शन में हमने डिस्प्लेस किया है फोर्स उस डायरेक्शन के अपोजिट लग रहा है, तो हमने यहां जाकर के छोड़ा, जैसे ही छोड़ा तो फोर्स हमारे डिस्प्लेसमेंट के क्या लग रहा था, अपोजिट, तो पार्टिकल वापस आ गया। अगर मान लो डिस्प्लेस करने के बाद फोर्स भी उसी डायरेक्शन में लग जाए जिस डायरेक्शन में डिस्प्लेस किया है, क्या वो वापस लौट के आएगा? वो क्या करेगा, भाग जाएगा। अरे हाँ या ना? जैसे इस केस में मैंने थोड़ा सा इधर डिस्प्लेस कर दिया और जैसे ही रिलीज किया इस पर जो भी फोर्स लगा वो फोर्स इधर की तरफ लगा, तो ये वापस लौट के नहीं आएगा, तो भाग जाएगा। तो ये अनस्टेबल, ये क्या है, unstable. Neutral is like you, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है।
जहां रख दो वहीं इक्विलिब्रियम, जहां रख दो वहीं इक्विलिब्रियम। इनके अंदर कोई फोर्स कोई ड्राइविंग फोर्स नहीं है, ये बिल्कुल निपट चुके हैं, खत्म हो चुके हैं बिल्कुल, ठीक है। मैंने ये रखा एक फ्लैट सरफेस पे, यहाँ पर बॉडी पे नेट फोर्स जीरो, मैंने थोड़ा सा आगे डिस्प्लेस कर दिया, अब यहाँ रख दिया, यहाँ पर भी नेट फोर्स पीछे डिस्प्लेस कर दिया, कहीं भी डिस्प्लेस कर लो, आगे कर लो, पीछे कर लो, जहां रख दोगे वहीं रहेंगे, कहीं नहीं जाएंगे। मतलब यहां पर for every value of x body पर नेट फोर्स क्या है, जीरो। एक्चुअली बॉडी को मीन पोजीशन से डिस्प्लेस करने पर वहां पे कोई भी नया फोर्स डेवलप हो ही नहीं रहा। तो यहां पर इस तरह की अगर सिचुएशन आ जाती है आपके सामने, that is neutral, that is what, neutral, है ना। क्या ये बात क्लियर है? ये नोट डाउन करें, फिर आगे बात करेंगे कि मैथमेटिकल इक्वेशंस को चेक करके हम कैसे आइडेंटिफाई करें। दुनिया का हर एक सिस्टम अपनी पोटेंशियल एनर्जी को मिनिमाइज करना चाहता है, that is universal law. ये बात समझते हो? अगर कोई भी प्रोसेस खुद से हो रही है, स्पॉन्टेनियस हो रही है, क्या हो रही है, स्पॉन्टेनियस हो रही है, तो वो इस डायरेक्शन में मूव करेगी जिससे पूरे सिस्टम की जो टोटल पोटेंशियल एनर्जी है वो क्या हो, कम हो। एक बॉल को रिलीज किया, एक तरीका है इस बात को ऐसे समझना कि हम फोर्स से समझना चाहते हैं। एक बॉल को रिलीज किया, मैंने पूछा कहाँ जाएगी, तुमने कहा नीचे जाएगी। मैंने कहा इन टर्म्स ऑफ एनर्जी बताओ, फोर्स के टर्म्स में बता दोगे कि फोर्स लगा तो नीचे चला गया। मैंने कहा इन टर्म्स ऑफ एनर्जी बताओ, मैंने कहा नीचे जाने पर उसकी ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी, कम होगी। तो अगर आप किसी भी सिस्टम को रिलीज करते हैं और उसको फ्री करते हैं तो कोई भी सिस्टम उस डायरेक्शन में मूव करेगा जिस डायरेक्शन में उस पूरे सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी क्या हो, कम हो। ये बात पता है तुम्हें? चाहे केमिस्ट्री में बॉन्ड्स का फॉर्मेशन हो रहा हो, चाहे फिजिक्स में कोई भी फिनोमिना हो रहा हो, अगर कोई भी सिस्टम फ्री है then it will try to minimize the potential energy. जैसे मैं एक पार्टिकल को लूं और एक पार्टिकल को पकड़ के यूं पानी में डुबो दूं और छोड़ दूं, तो पार्टिकल कहाँ जाएगा, ऊपर या नीचे? नीचे जाएगा। अच्छा हाँ, मतलब नीचे भी जा सकता है और ऊपर भी जा सकता है, वो डिपेंड करेगा कि पार्टिकल की डेंसिटी कम है या पार्टिकल की डेंसिटी ज्यादा है। लेकिन मैं गारंटी से दे सकता हूँ, जैसे तुम रिलीज करोगे वो उस डायरेक्शन में जाएगा जिस डायरेक्शन में जाने से पूरे सिस्टम की, ओवरऑल पूरे सिस्टम की टोटल एनर्जी क्या हो, कम, पोटेंशियल एनर्जी। जैसे कि यहाँ पर मैं इसको यहाँ ले जाके रिलीज किया, ये कहाँ आया, नीचे। इस बात को आप फोर्स से भी समझ सकते हैं और एनर्जी से भी समझ सकते हैं। मैंने कहा ये नीचे इसलिए आया क्योंकि नीचे आने पर इस सिस्टम की जो पोटेंशियल एनर्जी है वो क्या हो रही है, कम हो रही है। इस वाले को देखो, मैंने यहां से आगे रिलीज किया, आगे ले जाके ये वापस नहीं लौटा, नीचे की तरफ चला गया। क्यों चला गया? क्योंकि नीचे जाने में सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी क्या हो रही थी? कम हो रही थी। यहाँ पर आगे या पीछे there is no change, हर एक पॉइंट पर पोटेंशियल एनर्जी क्या है? सेम ही। आप आगे डिस्प्लेस कर दें या पीछे डिस्प्लेस कर दें, कोई भी पोटेंशियल एनर्जी में चेंज आया ही नहीं। और जब पोटेंशियल एनर्जी में कोई भी चेंज नहीं आया तो ऑफकोर्स उस केस में क्या रहेगा? न्यूट्रल रहेगा। क्या रहेगा? न्यूट्रल। तो इसको आप एनर्जी से इस तरीके से समझ सकते हैं। ठीक, अब देखेंगे यहाँ पर नेक्स्ट हेडिंग डालिएगा, mathematical conditions to find nature of equilibrium. Mathematical conditions to find the nature of equilibrium. हम 1D equilibrium की बात कर रहे हैं किसी एक डायरेक्शन में। जैसे कि ध्यान से देखना, सबसे पहले मैं चर्चा करता हूं स्टेबल। यहां पर मैंने एक fx graph draw किया, वो ग्राफ इस तरीके से, क्या दिखाई दे रहा है सभी को? ये x बराबर x naught। जरा मुझे जल्दी से बताइए कि इस गिवन पॉइंट पर x बराबर x naught पे फोर्स क्या है। अगर आपसे fx graph कोई दे दे, मतलब फोर्स का वेरिएशन दिया हुआ है x axis के अलॉन्ग मूव करने पर, और आपसे पूछा जाए कि बॉडी कहाँ पे इक्विलिब्रियम में होगी, मैं यहाँ पर ये मानकर के चल रहा हूँ बॉडी पे जो भी फोर्सेस लग रहे हैं वो एक्स एक्सिस के अलोंग ही लग रहे हैं। किसके अलोंग लग रहे हैं? एक्स एक्सिस के अलोंग लग रहे हैं, मतलब one dimensional motion along the x axis. ठीक, क्योंकि एक एक्सिस के अलोंग समझ आ गया तो तीन एक्सिस के अलोंग हमें वैसे ही समझ में आ जाएगा, क्योंकि जो कहानी एक एक्सिस के अलोंग होगी वैसी ही कहानी तीन, मतलब दो अलग अलग एक्सिस के अलोंग भी होगी। मैंने कहा एक बॉडी वन डायमेंशनल मोशन, ठीक है। मैं अगर आपसे पूछूं इक्विलिब्रियम कहाँ पर है, क्या बोलेंगे? जहाँ पे फोर्स जीरो है। मैं कह सकता हूँ जहां पर ये कर्व एक्स एक्सिस को टच करेगा, जहां पे कर्व एक्स एक्सिस को टच करेगा वहां पे क्या आएगा? इक्विलिब्रियम। तो इक्विलिब्रियम आ गया x बराबर x not पे। पहला सवाल खत्म कि इक्विलिब्रियम कहाँ पर है, क्या खत्म हो गया? जब भी आपसे बोला जाए इक्विलिब्रियम कहाँ पर है, what will be your first step? F बराबर जीरो कर दो। अभी मैंने ग्राफ दे दिया तो आप ये चेक करोगे कि ग्राफ कहाँ पर एक्स एक्सिस को टच कर रहा है। मान लो अगर मैं मैथमेटिकल इक्वेशन दे दूं फोर्स की, तो आप फोर्स को क्या करोगे? जीरो करोगे, यही करोगे ना यार। तो मेरे पास आया ये। अब अगला सवाल, अच्छा ठीक है इक्विलिब्रियम है, हमने कहा कि नेचर बताओ, उनका किसका? इक्विलिब्रियम का, कि स्टेबल है, अनस्टेबल है या फिर न्यूट्रल है। उसको चेक करने का तरीका क्या है?
स्टैंडर्ड अप्रोच क्या है? मैं पार्टिकल को डिस्प्लेस करूंगा। पार्टिकल को क्या करूंगा? डिस्प्लेस। जरा गौर फरमाना, ये रहा यहाँ पर, मैंने पार्टिकल को एक्स एक्सिस के अलोंग आगे ले गया। कहाँ ले गया बेटा? आगे ले गया। एक बात बताओ, जैसे मैंने आगे की तरफ डिस्प्लेस किया, उस पर जो फोर्स की वैल्यू आ रही है वो पॉजिटिव आ रही है, नेगेटिव आ रही है? पॉजिटिव है, नेगेटिव? अगर ये वैल्यू नेगेटिव आ रही है तो जनाब एक बात बताओ, इसका मतलब है जैसे मैं इस पॉइंट से रिलीज करूंगा, फोर्स नेगेटिव होने का मतलब है कि पार्टिकल पे फोर्स आगे या पीछे? आगे या पीछे? अगर फोर्स पीछे है तो मैं कहूंगा कि यहाँ पे फोर्स पीछे की तरफ लगेगा, और फोर्स अगर पीछे लगा, तुमने रेस्ट से रिलीज किया, भाग जाएगा, पलट के वापस आएगा, वापस आएगा कि नहीं आएगा? ठीक है, सिमिलर कहानी, जरा पीछे की तरफ डिस्प्लेस करना। पीछे की तरफ जब डिस्प्लेस किया, एक बात बताना, अभी फोर्स क्या है, पॉजिटिव है नेगेटिव? अगर फोर्स पॉजिटिव है तो इस पॉइंट पर जैसे ही रिलीज करूंगा तो इस पर फोर्स कहां लगेगा, आगे या पीछे? आगे लगेगा। तो बताना ये पॉइंट इक्विलिब्रियम का स्टेबल है या अनस्टेबल है? स्टेबल है, पक्का गारंटी से मैं बोल सकता हूं। आज के बाद जहां भी इक्विलिब्रियम स्टेबल होगा वहां पर df by dx की वैल्यू नेगेटिव आएगी, आनी भी चाहिए। X बढ़ाने पर, x बढ़ाने पर मतलब x को इंक्रीज करने पर f cut गया। स्लोप देखो, slope df by dx क्या है? स्लोप है। ये तभी तो हो पाएगा जब स्लोप नेगेटिव होगा। क्या आपने आगे बढ़े तो फोर्स नेगेटिव हो गया और पीछे बढ़े तो फोर्स पॉजिटिव हो गया। तो df by dx अगर नेगेटिव है तो इधर लिख देता हूँ, सॉरी, फोर्स तो जीरो है ही, उसकी चर्चा नहीं कर रहा। मैंने कहा उस पॉइंट पे फोर्स जीरो होगा और साथ ही साथ इसका जो स्लोप है वो पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा? नेगेटिव होगा। अब थोड़ा सा एनर्जी की बात कर लेते हैं। किसकी बात कर लेते हैं? एनर्जी। मान लो इसके ऊपर, इस बॉडी के ऊपर जो भी फोर्स लग रहे थे वो कंजर्वेटिव फोर्सेस थे। कौन से फोर्सेस थे? कंजर्वेटिव फोर्सेस थे। Can I say that, आपको अगर पता हो तो मैं फोर्स की वैल्यू को क्या माइनस के du by dx लिख सकता हूँ क्या? अरे यस और नो? तो एक बात बताना, आपने बोला है नेगेटिव, f की वैल्यू यहाँ पे पुट करो, क्या रखोगे value? Du by dx। क्या मैं सही लिख रहा हूँ बेटा? F की वैल्यू यहां से पुट कर दी मैंने, डिवाइड में क्या है? dx। अरे हाँ या ना? ये ओवरऑल जो क्वांटिटी है क्या ये नेगेटिव होनी चाहिए? लेकिन यहाँ नेगेटिव साइन लगा हुआ है, अगर नेगेटिव साइन उधर पलट गया तो इनइक्वालिटी का साइन बदल जाएगा। अगर इनइक्वालिटी का साइन बदल गया तो जरा जल्दी से बताना, यहाँ पर double derivative of potential energy क्या आएगा, पॉजिटिव या नेगेटिव? पॉजिटिव आ रहा है।
मुझे एक बात समझ में आई, पोटेंशियल एनर्जी की अगर मैं चर्चा करूं तो इस पॉइंट पर du by dx की वैल्यू जीरो होगी जहां इक्विलिब्रियम है। अरे ये अगर ये जीरो माइनस नहीं लगाया कोई तकलीफ तो नहीं है, तो किसको जीरो ही करना है, तो माइनस लगाओ या ना लगाओ कोई फर्क नहीं पड़ता। मैंने कहा ये जीरो होगा और ये डबल डेरिवेटिव पॉजिटिव होगा। यस और नो? इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं यहां पर पोटेंशियल एनर्जी का वेरिएशन देखूंगा ना, तो जिस पॉइंट पर इक्विलिब्रियम आया होगा मैं गारंटी से बोल सकता हूं वहां पर अगर तुमने टेंजेंट ड्रॉ कर दी, सोच लो आराम से, मैं पोटेंशियल एनर्जी का कर्व बना रहा हूं, किसका कर्व बना रहा हूं? पोटेंशियल एनर्जी का। मैंने कहा ऐसे बना दिया, मैंने कहा गारंटी है इस वाले पॉइंट पर ना अगर तुमने टेंजेंट ड्रॉ करी, क्या ड्रॉ करी? टेंजेंट, तो ये टेंजेंट का स्लोप जीरो ही आएगा। यस और नो? क्यों बोल पा रहा हूं ऐसा? क्योंकि du by dx की वैल्यू क्या है? जीरो। Du by dx क्या स्लोप ऑफ टेंजेंट होगा? अगर मुझे ux curve दिया हुआ है, कौन सा कर्व दिया हुआ है? ux curve, तो उस पॉइंट पर जहां इक्विलिब्रियम होगा वहां पे स्लोप ऑफ अ टेंजेंट क्या होगा? जीरो। और साथ ही साथ तुम कह रहे हो डबल डेरिवेटिव पॉजिटिव, मुझे जल्दी से बताना डबल डेरिवेटिव क्या बताता है? क्या कॉन्केविटी बताता है? क्या याद आ रहा है? किसी भी ग्राफ की कॉन्केविटी अगर हमें चेक करनी है क्या वो डबल डेरिवेटिव से पता चलती है? तो यहाँ पे डबल डेरिवेटिव पॉजिटिव होने का मतलब कॉन्केविटी अपवर्ड है डाउनवर्ड? अपवर्ड। तो मैं ये कह सकता हूं कि वहां पर जहां पर इक्विलिब्रियम स्टेबल होगा वहां पर ये कॉन्केविटी अपवर्ड होगी, लाइक अ स्माइलिंग फेस। अब तुम्हें लग रहा होगा ये तो थोड़ी देर पहले बताया था, नालायक को ये ग्राफ है, ये क्या है? ग्राफ। और पहली देर पहले बताया था वो एक कटोरा था, क्या था? कटोरा। वो बात सही है कि उस कटोरे की शेप स्टेबल इक्विलिब्रियम में और इस ग्राफ की शेप स्टेबल इक्विलिब्रियम में, ये दोनों क्या हो गई है? मैच हो गई। लेकिन ये पोटेंशियल एनर्जी का वेरिएशन दिखा रहा हूं, तो हमेशा याद रखना कि जब भी हम पोटेंशियल एनर्जी का वेरिएशन देख रहे हैं, किसका वेरिएशन? पोटेंशियल एनर्जी का विद रेस्पेक्ट टू पोजीशन। कुछ आ रहा है तो जहां पर कॉन्केविटी अपवर्ड होगी, कॉन्केविटी अपवर्ड होगी और slope of the tangent zero होगा, वो हमेशा स्टेबल होगा, वो हमेशा क्या होगा? स्टेबल होगा। तो देखो दो तरीके के सवाल पूछे जा सकते हैं, आइदर या तो आपको f का फंक्शन देगा या फिर आपको u का फंक्शन देगा। तो हमेशा क्या करें, अगर f का फंक्शन दिया तो f को तो सीधे जीरो करते हैं, इक्विलिब्रियम पता चल गया। क्या पता चल गया? इक्विलिब्रियम। चेक करना है कि वो इक्विलिब्रियम स्टेबल है या नहीं है, तो डबल उसका सॉरी उसका डेरिवेटिव निकालें उस पॉइंट पर। अगर डेरिवेटिव नेगेटिव आ जाए तो स्टेबल है और पॉजिटिव आ जाए तो अनस्टेबल हो जाएगा। नोट कर लो ये मैथमेटिकल कंडीशन।
और तुम्हें देख करके समझ भी आ रहा होगा कि अगर कॉन्केविटी अपवर्ड है तो इस गिवन पॉइंट पर इस सिस्टम की नियर बाय पॉइंट के कंपैरिजन में पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी, कम होगी या ज्यादा होगी? कम होगी। नोट कर लिया भाई? बढ़े आगे बढ़े। देखो मुझे ऐसा लगता है कि ये रिजल्ट तुम्हें याद रहेगा कि अगर स्टेबल इक्विलिब्रियम है तो double derivative of potential energy क्या रहना चाहिए, पॉजिटिव। ठीक है, ये आगे काम आएगा। ये कहानी थी स्टेबल की, किसकी थी? स्टेबल। अब तुम इतने समझदार हो कि तुम्हें खुद समझ आ गया होगा। अगर मैं बात करूं अनस्टेबल की, या देखना ध्यान से, मैंने एफ एक्स कर्व बनाया और ये जो एफ एक्स कर्व है वो इस तरीके से, ये पॉइंट है x बराबर x0। मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ, ये वाला पॉइंट, यहाँ पे फोर्स क्या है?
फोर्स क्या है? जीरो। इसका मतलब इक्विलिब्रियम है या नहीं है? पक्का। अगला सवाल है कि इक्विलिब्रियम कैसा होगा, स्टेबल या अनस्टेबल? चेक करने का तरीका क्या होता है? उस पॉइंट से डिस्प्लेस करो पार्टिकल को, उस पॉइंट से क्या करो? डिस्प्लेस। हमने आगे की तरफ डिस्प्लेस कर दिया, ये लीजिए। एक बात बताना, जैसे हमने आगे की तरफ डिस्प्लेस किया, स्लाइटली डिस्प्लेस करते हैं, वो तो आपको क्लियरली दिखाई दे इसलिए मैं थोड़ा सा ज्यादा कर दे रहा हूँ। बहुत स्मॉल डिस्प्लेसमेंट होना चाहिए। मैं क्या बोल रहा हूँ समझ आ रहा है? अभी तो ग्राफ स्ट्रेट लाइन है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। अभी मान लो इस तरीके से कर्विलिनियर ग्राफ हुआ तो ऐसा नहीं है कि यहाँ से डिस्प्लेस करके यहाँ रख दिए फिर चेक कर रहा है। मेरा कहने का मतलब क्या, मान लो अभी ग्राफ ऐसा हो गया, मैंने कहा कि बताओ यार ये इक्विलिब्रियम कौन सा, यहाँ से यहाँ ले गए, फिर चेक कर रहे हैं सब फोर्स नेगेटिव। मतलब डिस्प्लेसमेंट क्या है, बहुत स्मॉल है बहुत लार्ज है? बहुत स्मॉल है। तो मैं स्ट्रेट लाइन से बस तुम्हें समझाना चाह रहा हूँ, मेरे लिए थोड़ा आसान पड़ेगा, ठीक है। एक बात बताना, यहाँ से थोड़ा सा आगे डिस्प्लेस किए, इस पर फोर्स पॉजिटिव है नेगेटिव? हाँ पॉजिटिव मतलब आगे की तरफ लगेगा। छोड़ दिया, जैसे ही छोड़ोगे किधर जाएगा? इधर नेट फोर्स है आगे, वापस लौटा है, भाग गया, भाग गया। इसी तरीके से यहां से पीछे की तरफ डिस्प्लेस किया, इस पॉइंट पे फोर्स क्या आ गया? नेगेटिव। फोर्स नेगेटिव मतलब फोर्स आ गया पीछे, पीछे। एक बात बताना, इस पॉइंट पे स्लोप, फोर्स तो जीरो है ही, लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं df by dx positive आ रहा है नेगेटिव आ रहा है, क्या सभी को दिखाई दे रहा है? और अगर ये पॉजिटिव आ रहा है तो एक बात बताना, अगर मैं यहाँ पे तुमसे ये पूछूं sir d by dx, f की जगह क्या रखा, minus d by dx, ये टर्म तुमने बोला पॉजिटिव, उसका मतलब मेरा डबल डेरिवेटिव यहाँ पर क्या आ गया, नेगेटिव, और du by dx मेरा क्या था बेटा, जीरो। क्या ये कहानी थी क्या? तो डबल डेरिवेटिव नेगेटिव आने का मतलब क्या हुआ? अगर मैं ux curve draw करूं तो कैसा होगा, कैसा होगा या नहीं होगा? उल्टा कट हो रहा है। Double derivative negative, double derivative क्या कॉन्केविटी बताता है? अगर ये नेगेटिव आ गया तो कॉन्केविटी अपवर्ड या डाउनवर्ड? डाउनवर्ड होगा। आप ऑब्जर्व करिए इस गिवन पॉइंट पर जहां पर इक्विलिब्रियम अनस्टेबल है, उसके नियर बाय पॉइंट्स के कंपैरिजन में इस पॉइंट की पोटेंशियल एनर्जी क्या है, सबसे ज्यादा है। तो जैसे आप पार्टिकल को रिलीज करोगे तो वो उस डायरेक्शन में जाना पसंद करेगा जिस डायरेक्शन में जाने से सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी बढ़ती है या घटती है? घटती। क्या लग रहा है, कुछ समझ पा रहे हो? तो यहां पर देखो du by dx तो जीरो है ही, लेकिन डबल डेरिवेटिव नेगेटिव, और ये df by dx की वैल्यू क्या है यहाँ पर, पॉजिटिव। खुद से लिख लो अपने आप दिमाग चला करके, ठीक है। अगर मैं बात करूं न्यूट्रल की, तो बेटा न्यूट्रल इक्विलिब्रियम में पता है क्या होता है कि एक्चुअली में अगर तुम फोर्स का ग्राफ ड्रॉ करोगे ना, कांस्टेंट, पता नहीं इसका ग्राफ कैसा बनेगा। एक्चुअली में ये ऐसा ग्राफ होगा जिसमें उसको आप x के अलोंग कितना भी डिस्प्लेस कर दो आगे पीछे कहीं भी, फोर्स हमेशा ही क्या है, जीरो। मतलब हर पोजीशन, x की हर पोजीशन ही इक्विलिब्रियम है, x की हर पोजीशन ही क्या है, इक्विलिब्रियम। अगर मैं ये बोल रहा हूं तो इसका मतलब मुझे ऐसा लग रहा है कि ये ग्राफ बिल्कुल स्ट्रेट लाइन और x axis के अलोंग रहेगा, क्योंकि हर पॉइंट ही इक्विलिब्रियम है, मतलब x की हर वैल्यू पे फोर्स की वैल्यू क्या है। नहीं समझ पाए? अरे समझे या नहीं? तो पता है यहाँ पर एक्चुअली में अगर तुम पोटेंशियल एनर्जी की बात करोगे ना, अगर मैं कहूँ कि ux graph बना दो, क्या बना दो, ux graph. जब तुम कह रहे हो हर पॉइंट पे फोर्स जीरो है, मतलब तुम ये कहना चाह रहे हो कि हर पॉइंट पे du by dx की वैल्यू क्या है, जीरो। अगर जनाब हर पॉइंट पे du by dx zero है तो पता है x के किसी भी पोजीशन पे पोटेंशियल एनर्जी में कोई भी चेंज नहीं आएगा। और अगर आप कहते हो du by dx zero है, इसका मतलब पोटेंशियल एनर्जी चेंज नहीं हो रही। मैं सही सोच रहा हूं? तो यहां पर इसका ग्राफ ऐसे बनेगा, u is constant. Potential energy को जीरो नहीं कहोगे आप, ये कहोगे कि पोटेंशियल एनर्जी क्या है, कांस्टेंट, क्योंकि इस ग्राफ का स्लोप आपको फोर्स देता है, तो फोर्स जीरो, मतलब इस ग्राफ में कोई भी कॉन्केविटी नहीं होगी। आप पार्टिकल को आगे डिस्प्लेस करो या पीछे डिस्प्लेस करो, उसकी पोटेंशियल एनर्जी में कोई भी चेंज नहीं आता। एक्स की हर पोजीशन पर पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है, सेम है। तो that was the condition for neutral equilibrium. मुझे लगता है यहां से अगर मैं कंक्लूजन निकालूं, अगले पेज पे लिख लेते हैं। अगर मैं बात करता हूं स्टेबल, अनस्टेबल और न्यूट्रल, यहाँ F, यहाँ df by dx, यहाँ du by dx और यहाँ पर डबल डेरिवेटिव।
ये फाइनल कंक्लूजन है। जहाँ इक्विलिब्रियम है वहाँ ये तो गारंटी है कि एफ क्या होगा, zero. df by dx stable है तो ये नेगेटिव होगा, अनस्टेबल है तो ये पॉजिटिव होगा, और इस केस में तो df by dx भी क्या होगा, जीरो। ये कंक्लूजन लिख रहा हूँ जो अभी थोड़ी देर पहले एक्सप्लेन कर रहा था। Du by dx तो हर पॉइंट पे ही क्या होगा, जीरो। डबल डेरिवेटिव, कॉन्केविटी की बात करें तो देखो याद रखना बहुत आसान है, कटोरा तो सभी को याद रहता है, कटोरा याद है तो ग्राफ की कॉन्केविटी याद है, और ग्राफ की कॉन्केविटी याद है तो तुम्हें डबल डेरिवेटिव का साइन हमेशा याद रहेगा। बी केयरफुल, मैं इस साइन की बात कर रहा हूँ, है ना, यहाँ पे पंगा मत कर देना। df by dx उसका जस्ट अपोजिट रहता है, तो इसका अगर डबल डेरिवेटिव निकालेंगे तो ये क्या आएगा, ये क्या आएगा और ये क्या आएगा, जीरो। सॉरी ये जीरो नहीं, लास्ट वाला टर्म क्या हो जाएगा, कांस्टेंट। नहीं डबल डेरिवेटिव तो मैं नहीं, ये मैंने गलत लिखा यहाँ पर, ये जीरो नहीं होगा, नहीं sorry du by dx है ना, तो ये भी जीरो होगा और ये भी जीरो ही होगा, दोनों ही ऑर्डर जीरो आएंगे। समझ आ गया? ठीक है, आगे बढ़ते हैं जल्दी जल्दी फटाफट, और पीछे ये लो, और हो गई सजावट, फूल पत्तियां भी बनाओ। चलो क्या बेटा, किसी को डाउट है तो प्लीज पूछ लो एक बार। क्या बेटा, पोटेंशियल एनर्जी कांस्टेंट है, लेकिन उस कांस्टेंट की वैल्यू तो कुछ भी हो सकती है, उस कांस्टेंट की वैल्यू जीरो ही क्यों आएगी, प्लस माइनस कुछ भी हो सकती है। क्यों, क्या नेगेटिव है, किसने कहा?
तुम्हें कैसे पता नेगेटिव है? तुम्हें कोई कंडीशन दी हुई है क्या? तो कुछ भी बोलना होता है कि मतलब हाई मत रहा करो ज्यादा। मतलब मैं ये कहूंगा x की हर वैल्यू के लिए पोटेंशियल एनर्जी कांस्टेंट है। अब उस कांस्टेंट की वैल्यू आइदर पॉजिटिव, नेगेटिव या जीरो कुछ भी हो सकती है। ये कसम थोड़ी है कि नेगेटिव ही होगी, पॉजिटिव भी हो सकती है, इवन जीरो भी हो सकती है। मतलब हम यहाँ पर ये कह सकते हैं आप x की वैल्यू कुछ भी रख दीजिए, हर पॉइंट की पोटेंशियल एनर्जी क्या है? सेम। तभी तो वो कहीं मूव नहीं करता, क्योंकि उसको आगे पीछे डिस्प्लेस करने पर उसकी पोटेंशियल एनर्जी में कोई भी चेंज आता ही नहीं है, इसलिए उसमें कोई भी फोर्स डेवलप होता ही नहीं है। चलिए, कॉन्सेप्ट समझ आ गया होगा। ठीक है, एक सिंपल सा क्वेश्चन है आप लोगों के लिए। एक fx graph है और उस पर कुछ पॉइंट्स मार्क किए गए हैं। मुझे जल्दी से बताओ ये पॉइंट A जो है तो कौन सा इक्विलिब्रियम है, स्टेबल या अनस्टेबल? क्योंकि कटोरे से बाहर तो निकल ही नहीं पाए हो। <laughs> तुम्हारे दिमाग में बस वो कटोरा ही बैठा है, उसके बाद तुम्हें मैथ्स कुछ समझ में आई ही नहीं है। कौन सा है ये स्टेबल? पॉइंट ए पर इक्विलिब्रियम है ही नहीं। मैंने पहले ही बोला था कि फर्स्ट चेक पॉइंट जो है वो ये होना चाहिए कि ये तो पता करो कि वो इक्विलिब्रियम है या नहीं है। बेटा ये ग्राफ जो है ना वो F versus X का दिया हुआ है। पीछे वाली जनता सोच रही पढ़ाया तो यही था, बता तो अभी यही रहे थे। कटोरा जब नीचे की तरफ होगा तो अनस्टेबल और ऊपर की तरफ होगा तो स्टेबल। स्टेटमेंट ही बदल दिया। अरे नालायको, पॉइंट A C E F ये सारे पॉइंट इक्विलिब्रियम के पॉइंट है ही नहीं। इक्विलिब्रियम का पॉइंट वहां होगा जहां फोर्स क्या होगा, जीरो। इससे तो अच्छा नहीं पढ़ा था तो सवाल का जवाब सही देते।
<laughs> अगर मैं ये सब नहीं पढ़ाता, तुमसे सिर्फ ये पूछता इक्विलिब्रियम कहाँ पर है, तो कम से कम बता तो देते जहां पे फोर्स क्या है, जीरो। पढ़ाने के बाद तो और नुकसान हो गया। <laughs> तो यहाँ पर बोलोगे पॉइंट बी और डी, ये पॉइंट है आपके इक्विलिब्रियम पॉइंट, और जिन पॉइंट्स पे इक्विलिब्रियम होगा वहां पे उसके नेचर की बात करेंगे। अब बात कर लो पॉइंट ए पे और डी पर कि वो स्टेबल है या अनस्टेबल। मुझे लगता है ये बात आपको समझ आ गई होगी। पॉइंट बी पर आपको दिखाई दे रहा है इसका स्लोप पॉजिटिव या नेगेटिव? नेगेटिव। और पॉइंट डी पर क्या है? पॉजिटिव। अब मैं तो कहता हूँ कुछ भी याद ना आए तो तरीका तो हमें याद ही है। पार्टिकल को थोड़ा सा स्लाइटली आगे या पीछे डिस्प्लेस करो और चेक करो पलट के वापस आएगा या फिर भाग जाएगा। अगर वापस आ गया तो स्टेबल। तो मुझे लगता है ये बात समझ आ गई होगी। पॉइंट बी कौन सा, स्टेबल या अनस्टेबल? और पॉइंट डी कौन सा है? बहुत बढ़िया। पॉइंट एफ कौन सा इक्विलिब्रियम है? न्यूट्रल है क्या? क्यों, ग्राफ तो कांस्टेंट है, है ही नहीं, फोर्स ही जीरो नहीं है। So be careful about it. ठीक है, जब भी ग्राफ दिया हो तो जरूर एक बार ये चेक कर लें कि ये गिवन मार्क्ड पॉइंट्स जिन पे हम चर्चा कर रहे हैं उस समय ये ग्राफ जो है वो f versus x का है या फिर u versus x का है। ये क्लियर है? मान लीजिए यहां पर यही वाला ग्राफ जो है उसमें थोड़ा सा बदलाव कर दिया जाए। अभी हमें यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी का वेरिएशन x के साथ प्लॉट कर दिया जाए, फिर से वही same mark points A B C D E F। तो अब सबसे पहले तो ये बताओ कि पॉइंट बी पर कौन सा वाला इक्विलिब्रियम है। इस बार पॉइंट ऑफ इक्विलिब्रियम he change हो गया। इस बार ये थोड़ा ना देखोगे कि पोटेंशियल एनर्जी कहाँ जीरो हो रही है, इस बार देखोगे कि स्लोप ऑफ टेंजेंट कहाँ जीरो हो रहा है। अब तुम्हारा वो सस्ता वाला जुगाड़ यहाँ लग जाएगा जो तुम सोच रहे थे। तुम्हें दिखाई दे रहा है ए, सी, ई और F, these are the points of equilibrium. Clear है बात? अब ये भी बता दो कि ए और ई वाले पॉइंट जो है वो कौन से वाले हैं। ये कैसे चेक किया? कॉन्केविटी से। पॉइंट सी कौन सा है, पॉइंट एफ क्या है? मुझे लगता है कि समझ आ गया होगा, कोई रॉकेट साइंस नहीं।
तो आगे बढ़े जनाब। तो ये था कि अगर सपोज आपको ग्राफ दिया हो तो कैसे फाइंड आउट करें। तो मुझे लगता है कि ग्राफ दिया होगा तो क्वेश्चन पढ़ने से पहले आंसर बता देंगे, उसमें तो कुछ सोचने की जरूरत है ही नहीं। अब मान लो आपको rather than to give the graph वो आपको पोटेंशियल एनर्जी का फंक्शन दे दें, और ये फंक्शन आपको दिया है x cube by 3 minus 5/2 x square plus 6x plus 8। ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये है एक particle that is constrained to move along the x axis और उसका पोटेंशियल एनर्जी का फंक्शन। अगर आपको पोटेंशियल एनर्जी का फंक्शन दिया जा रहा है ना, तो बाय डिफॉल्ट आप समझ जाना कि उस बॉडी के ऊपर सिर्फ और सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस ही लग रहे हैं। अगर हमने उसके लिए पोटेंशियल एनर्जी डिफाइन कर दी है किसी सिस्टम की, तो इसका मतलब है वहां नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस की तो वैसे भी चर्चा होनी ही नहीं चाहिए, क्योंकि potential energy is only defined for what? Conservative forces. ये वेरिएशन दिया हुआ है। अब आपसे पूछा जा रहा है find A part equilibrium points और B part nature of equilibrium. Equilibrium किन पॉइंट्स पर आएगा और जिन पॉइंट्स पे इक्विलिब्रियम आएगा उनमें से कौन सा पॉइंट स्टेबल, कौन सा अनस्टेबल और कौन सा न्यूट्रल होगा। चलिए भाई, सबसे पहले तो हम ये चेक करेंगे इक्विलिब्रियम पॉइंट्स कहाँ पर हैं। जहां पर इक्विलिब्रियम पॉइंट्स होंगे उसको चेक करने का तरीका क्या है, इसके डबल डेरिवेटिव को क्या करते हैं, जीरो। माइनस माइनस लगाने की जरूरत तो नहीं है ना भाई, डबल डेरिवेटिव नहीं, मतलब du by dx को क्या करते हैं, जीरो। उसको डिफ्रेंशिएट किया, उसको डिफ्रेंशिएट करने पे क्या आया, x square minus 5x plus 6 is equal to 0। आपको दिखाई दे रहा है इसके दो रूट आ जाएंगे, x equal to +2 और x equal to plus। ये तो चेक हो गया कि इन दो पॉइंट्स पर इक्विलिब्रियम आएगा, क्योंकि ये दो पॉइंट्स वो होंगे जहां पे फोर्स क्या होगा, जीरो। अब हमें अगला ये चेक करना है कि ये नेचर ऑफ इक्विलिब्रियम क्या होगा, what will be the check point. इसका डबल डेरिवेटिव निकालिए, क्या निकालिए, डबल डेरिवेटिव। क्या मेरी बात समझ आ रही है? मतलब इसी का डबल डेरिवेटिव जब हमने फाइंड किया तो d square u by d x square ये कितना आया, 2x minus 5। तो हम सबसे पहले चेक करेंगे कहाँ पर, x बराबर 2 पर। अगर x बराबर 2 यहाँ पे पुट करोगे तो देखो जरा ध्यान से, डबल डेरिवेटिव की वैल्यू क्या आ रही है, +1 या -1? नेगेटिव। नेगेटिव का मतलब तुम समझ गए होगे, ओपनिंग अपवर्ड या डाउनवर्ड? डाउनवर्ड। तो स्टेबल या अनस्टेबल? अनस्टेबल हो गया। सिमिलरली अगर मैं बात करूं at x is equal to +3 पर, तो +3 यहाँ पर इस एक्सप्रेशन में पुट करो, तो पुट किया तो ये कितना आ गया, 1, जो कि पॉजिटिव है। पॉजिटिव होने का मतलब इक्विलिब्रियम अनस्टेबल या stable? Stable. This is a way to check it. Jin points पे इक्विलिब्रियम आया है उन पॉइंट्स पर डबल डेरिवेटिव की वैल्यू का साइन हमें बता देगा कि what will be the nature of equilibrium. जैसे कि हम देख पा रहे हैं जब हमने x is equal to +3 substitute किया तो डबल डेरिवेटिव पॉजिटिव आ गया, मतलब ये वो पॉइंट है जहां पे ग्राफ कॉन्केव अपवर्ड होगा, तो डेफिनेटली वो पॉइंट होगा स्टेबल। और इस पॉइंट पे आप ऑब्जर्व कर पा रहे हैं ये वैल्यू क्या आ रही है, नेगेटिव। अरे यस और नो?
तो यहां पर ये पॉइंट हो गया आपका क्या, अनस्टेबल। क्या कोई रॉकेट साइंस है क्या? इस तरीके के अब सवाल कराने को मैं कराता रहूं, मैथमेटिकल फंक्शन 10 तरीके के बनाए जा सकते हैं और आपसे पूछा जाएगा कि बताइए नेचर ऑफ इक्विलिब्रियम, ये सारी चीजें, तो हमेशा बी केयरफुल। लेकिन एक बात याद रखना कि हमेशा इमोशनली होकर के हमें एक ही बस दिमाग में बात रहती है कि बस डेरिवेटिव निकालो और उसको क्या कर दो, जीरो। मान लो कल यहाँ पर ये एक्सप्रेशन बदल दिया जाए, यहाँ पर ये पोटेंशियल एनर्जी का एक्सप्रेशन ना दे करके किसका दिया हो, फोर्स का दिया हो, तो ये नहीं है कि चलो डेरिवेटिव निकालो और जीरो कर दो। अबे फोर्स का एक्सप्रेशन लिखा है तो सीधे उसी को क्या कर देना, जीरो कर दो। अभी भी नहीं समझे क्या? क्लियर है बात? जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मैं आपके सामने एक सवाल रखता हूँ यहाँ पर, मैंने कहा यार एफ का जो एक्सप्रेशन है ना वो मुझे दिया हुआ है x² minus 4x plus 8। ये सेम क्वेश्चन है इसी तरीके का, मुझे फोर्स का एक्सप्रेशन दिया x² minus के 4x plus 8। ठीक, एक मिनट, थोड़ा सा वैल्यू वैसी ले लेते हैं, x² minus के 3x plus 4। मैंने फोर्स का एक्सप्रेशन लिखा और आपसे सेम क्वेश्चन पूछा कि बताइए इक्विलिब्रियम पॉइंट और नेचर ऑफ इक्विलिब्रियम। क्या करें, डेरिवेटिव कर दें इसका, है? What will be the next step? क्या सीधे सीधे हमें f के एक्सप्रेशन को जीरो करना होगा क्या, कि डेरिवेटिव करके जीरो करें? ना, सीधे f को जीरो करेंगे। F को क्या बोला, रूट्स ही नहीं आ रहे क्या? -4 कर लें, एक मिनट, 3 और 2, हाँ ठीक है, डिस्क्रिमिनेंट पॉजिटिव आ गया होगा। अभी चेक करो, 3 और 1 नहीं, 3 इंटू 1, अच्छा क्या अच्छे रूट्स नहीं आ रहे क्या? फोर्स को जीरो करने पे क्या आ रहा है, 4 और अब तुम्हें ये चेक करना है कि इक्विलिब्रियम स्टेबल है अनस्टेबल है। कैसे चेक करोगे?
अब इसका डबल डेरिवेटिव, थोड़ा सा बी केयरफुल है ना, डबल डेरिवेटिव निकाला तो ये कितना आ गया, 2x minus 3। जब मैंने यहाँ पर x बराबर 4 पुट किया, क्या पुट किया, 4, तो at x is equal to 4 double derivative की वैल्यू 2 into 4 minus 3 कितनी आई, +5। डबल डेरिवेटिव पॉजिटिव आ रहा है या नेगेटिव आ रहा है? पॉजिटिव। तो ये पॉइंट स्टेबल है या अनस्टेबल है? अबे इमोशनल नहीं होते हर जगह, है ना, थोड़ा सा लॉजिक लगाया करो। आसान सवाल होते हैं, जल्दबाजी में गलत कर दोगे फिर सही कौन सा करोगे, टफ तो तुमसे वैसे ही नहीं होता, है ना, और आसान गलत हो जाता है। और एवरेज मॉडरेट सवाल जो होता है वो पढ़ के ही समझ में नहीं आता, सन्नाटा इसलिए छाया रहता है। अबे ये पॉजिटिव तो ये थोड़ी है कॉन्केविटी, df by dx थोड़ी देर पहले बताया था। अगर df by dx positive आ गया तो स्टेबल या अनस्टेबल? अनस्टेबल, ऑब्वियस सी बात है। तो x बराबर -1 जो है क्या हो जाएगा, स्टेबल हो जाएगा। वैसे तुम ऐसे भी देख सकते थे, f का ग्राफ है, क्वाड्रेटिक है, क्या है, क्वाड्रेटिक, ओपनिंग अपवर्ड इस तरीके से, और जहां पे कट करेगा वो होगा -1 और दूसरा पॉइंट क्या होगा, +4। क्या इस तरीके का fx का वेरिएशन होगा या नहीं होगा? -1 to +4, yes और नो? पक्का? तो देख के ही समझ आ रहा है, आगे पीछे डिस्प्लेस करके देख लो, अपने आप समझ आ जाएगा स्टेबल या अनस्टेबल। तो बस थोड़ा सा यहाँ जल्दबाजी में गलती हो जाती है, अदरवाइज मुझे नहीं लगता ऐसी कोई रॉकेट साइंस है। क्लियर है बात? गलती समझ में आ गई भाई? ठीक है। Next heading, mechanical energy and its conservation principle.
बातचीत बंद बेटे। अगर मैं बात करूं मैकेनिकल एनर्जी की, तो मैं कहूंगा it is a summation of two types of energy, kinetic energy and potential energy. Kinetic energy के बारे में पढ़ चुके हैं, पोटेंशियल एनर्जी के बारे में हमें पता ही है। तो इन दोनों का सम करने से हमें क्या मिल जाता है? Mechanical energy. तो आज इस टॉपिक में हम ये समझना चाह रहे हैं कि किस केस में किसी भी सिस्टम की मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व रहेगी। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। ये एक ऐसा टॉपिक है जो यहाँ पर ही नहीं, पूरे मैकेनिक्स के बाद जब आप आगे जाके इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म पढ़ रहे होंगे ना, वहां पर भी इस प्रिंसिपल का क्या किया जाएगा, यूज किया जाएगा, ठीक है। तो ध्यान से देख लेना, नहीं तो लोग यही कहते रहते हैं सर हमें पता ही नहीं चलता कि एनर्जी आप कब कंजर्व कर देते हैं और कब कंजर्व नहीं होती है। तो फंडा बहुत इंपॉर्टेंट है, कंजर्वेशन प्रिंसिपल। मतलब किस सिचुएशन में हम ये कह सकते हैं कि सिस्टम की जो मैकेनिकल एनर्जी है ना वो चेंज नहीं होगी, मतलब थ्रू आउट the process वो मैकेनिकल एनर्जी क्या है, कंजर्व। मैंने कहा let's see, देखते हैं, मुझे भी नहीं पता। मैंने कहा एक बात बताओ, क्या वर्क एनर्जी थ्योरम का एक्सप्रेशन याद है क्या? Work done by all, work done by all, जितने भी फोर्सेस लग रहे हैं वो फोर्सेस बराबर क्या लिखते थे? यस और नो? मान लो ये मेरा एक सिस्टम है, इस सिस्टम के अंदर ये रहा 1, ये रहा 2, ये रहा ऐसे 3, ऐसे बहुत सारे पार्टिकल होंगे। कुछ पार्टिकल इस सिस्टम का हिस्सा होंगे और कुछ पार्टिकल इस सिस्टम का हिस्सा नहीं होंगे। मान लो यहाँ पे 4 बाहर है, 5 बाहर। तो अगर मैं यहाँ पे work done by all the forces लिख रहा हूँ, क्या लिख रहा हूँ? Work done by all the forces. तो ये ऑल फोर्सेस को मैं दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकता हूँ, एक इंटरनल फोर्सेस और दूसरा एक्सटर्नल फोर्स। जैसे मैं बात करूं 1 की, तो 1 के ऊपर 2 और 3 भी फोर्स लगाएंगे और 4 और 5 भी लगाएंगे। मतलब मैं यहां पर ये कह सकता हूं 1 के ऊपर दो फोर्सेस वर्क करेंगे, एक तो जो सिस्टम का हिस्सा है, कौन है हिस्सा? 2 और 3, यस और नो? तो मैं कह सकता हूं 2 और 3 के द्वारा 1 पे जो फोर्स लगाया वो इंटरनल फोर्स, और इंटरनल फोर्स के द्वारा जो वर्क होगा that is work done by internal force, और 4 और 5 जो वर्क करेंगे उसको एक्सटर्नल बोल देंगे। किसी को कोई तकलीफ? पक्का सहमत हो? तो मैंने कहा कि ऑल फोर्सेस का जब वर्क लिख रहे हैं तो उन वर्क को मैं इन दो पार्ट्स में ब्रेक कर सकता हूं, इंटरनल और एक्सटर्नल। लेकिन मैंने कहा कि यार 1 पर जो इंटरनल फोर्सेस लग रहे हैं ना, उन इंटरनल फोर्सेस को भी आप फर्दर डिवाइड कर सकते हो, क्योंकि इंटरनल फोर्सेस में भी दो कैटेगरी हो सकती है, एक कंजर्वेटिव और एक नॉन कंजर्वेटिव। याद करो, कंजर्वेटिव फोर्सेस सिर्फ और सिर्फ इंटरनल के लिए डिफाइन है। याद करो कल की एक्सप्रेशन, इंटरनल कंजर्वेटिव फोर्सेस का वर्क विद नेगेटिव साइन, कुछ याद आ रहा है? तो मैंने कहा यार ये जो इंटरनल फोर्स 1 पे लग रहा है, इसमें से कुछ फोर्सेस ऐसे भी हो सकते हैं जो इंटरनल तो हैं लेकिन नॉन कंजर्वेटिव, और कुछ फोर्सेस ऐसे भी हो सकते हैं जो इंटरनल तो हैं लेकिन क्या है, कंजर्वेटिव। क्या यहां तक किसी को कुछ समझ आया क्या? फिर से बता देता हूं, ऑल फोर्सेस को दो में तोड़ा, इंटरनल प्लस एक्सटर्नल। मैंने कहा इंटरनल की दो कैटेगरी हो सकती है, आइदर कंजर्वेटिव और नॉन कंजर्वेटिव। मैंने कहा यार ये जो टर्म लिखा है ना तुमने, इसका मुझे एक और फॉर्म पता है in terms of energy. Work done by internal conservative forces is equal to the negative of the change in potential energy. क्या कुछ याद आ रहा है? कितने भाई बंधु हैं जिनको ये एक्सप्रेशन समझ में नहीं आया? सबको आ गया क्या? तो ध्यान से देखना, मेरे पास ये जो टर्म लिखा हुआ है मैं इस तरीके से लिखता हूं, work done by internal non conservative forces plus work done by internal conservative forces, जिसको मैं लिख सकता हूं the change in potential energy plus work done by external forces is equal to the change in kinetic energy. ये वाला जो टर्म दिखाई दे रहा है इसे उठा के यहां फेंक दो। जैसे ही उठा के फेंक दिया, इस एक्सप्रेशन को जरा गौर फरमाना, इंटरनल वाले लेकिन कौन से, नॉन कंजर्वेटिव, और एक्सटर्नल वाले बराबर क्या होगा, ये है चेंज इन काइनेटिक एनर्जी और ये क्या है, चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी। क्या ऐसा नहीं लग रहा ये चेंज इन मैकेनिकल एनर्जी लिखा है? अगर मैं आपसे कहूं कि change in mechanical energy zero है, इसका मतलब मैं आपको ये कहना चाह रहा हूं कि मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व है, इनिशियल वाली बराबर किसके, फाइनल वाली। अरे हाँ या ना? अगर इनिशियल वाली बराबर फाइनल वाली कह रहे हो और ये टर्म जीरो कह रहे हो, ये टर्म तभी जीरो हो सकता है जब एक्सटर्नल फोर्सेस का वर्क क्या हो, zero, plus internal non conservative forces का भी वर्क क्या हो, जीरो। या तो इंडिविजुअली दोनों जीरो हो जाए तो ये जीरो हो जाएगा, या फिर अगला स्टेटमेंट मॉडिफाई करो। मेरे को ये नहीं बोलना चाहिए एक्सटर्नल का जीरो हो, मेरे को बोलना चाहिए work done by internal non conservative forces plus work done by external forces, इन दोनों फोर्सेस का जो वर्क है इनका नेट समेशन क्या हो, जीरो, तो मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व होगी। सीधे मुद्दे की बात पे आते हैं। मैकेनिकल एनर्जी को दो ही लोग चेंज कर सकते हैं, कौन? या तो एक्सटर्नल फोर्स या इंटरनल भी, कौन सा वाला, नॉन कंजर्व। अगर इन फोर्सेस ने वर्क नहीं किया, इन फोर्सेस ने वर्क नहीं किया, तो क्या मैं कह सकता हूं कि सिस्टम की मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व होगी? अरे यस और नो?
क्लियर है बात? छापो जल्दी। इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है या नहीं लग रहा, इंपॉर्टेंट ये है कि एक्सटर्नल फोर्स वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा। मैं आपको ऐसी भी बहुत सारी सिचुएशन दिखा सकता हूँ जिसमें एक्सटर्नल फोर्सेस लग तो रहे होंगे लेकिन वो वर्क नहीं कर रहे होंगे। तो कभी भी मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन देखना हो सो बी केयरफुल। लोग सिर्फ पता है क्या देखते हैं कि एक्सटर्नल फोर्सेस हैं या नहीं है। ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि है या नहीं है, इंपॉर्टेंट ये है कि वो वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा। जैसे कि मैं क्या कहना चाहता हूँ, मान लीजिए थोड़ा बहुत तो इलेक्ट्रोस्टैटिक जानते होगे, मान लीजिए these are the two charge particle Q1 and Q2। If I say that Q2 is fixed, Q2 क्या है? फिक्स है। मैंने यहाँ पे Q1 को कुछ वेलोसिटी देके प्रोजेक्ट किया इसके पास, Q1 को कुछ वेलोसिटी दी और फेंक दिया। Q2 हमारा फिक्स है, Q2 हमारा क्या है? फिक्स है। क्या ये सिचुएशन आप सभी को दिखाई दे रही है भाई? पक्का? Q1 को V0 velocity देके हमने फेंका और मान लो दोनों चार्जेस का नेचर सेम था। अगर मैं कहता हूं कि मेरा Q1 plus Q2 एक सिस्टम है, Q1 plus Q2 क्या है? सिस्टम। तो ये आपस में एक दूसरे पे फोर्स लगाएंगे, वो फोर्स होगा इलेक्ट्रोस्टैटिक। कौन सा होगा? Electrostatic. For a kind information आपको बता दूं कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कंजर्वेटिव फोर्स होगा। क्या होगा? कंजर्वेटिव फोर्स होगा, ठीक है। मतलब इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स का वर्क क्लोज पाथ में क्या होता है? जीरो। मैं अगर आपसे पूछूं क्या इस सिस्टम की मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व होगी, आपका जवाब क्या होगा? यस और no? Throughout the motion of a charge particle क्या इसकी मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व होगी? यस और नो? पक्का? एक्सटर्नल फोर्स है यहाँ कोई? है? है। एक बात बताओ, अगर इस Q2 को फिक्स किया इसका मतलब कोई इसको पकड़ के बैठा हुआ है? अपने आप थोड़ी फिक्स हो गया। अगर इस Q2 को फिक्स किया है तो इसका मतलब किसी ने तो इसको होल्ड किया है ना, या हम कह सकते हैं यहाँ पर कोई ना कोई तो फोर्स लग रहा होगा जो इसको होल्ड करके रखा है, अदरवाइज यहाँ Q2 रहता है, भाग जाता, भाग जाता। If I will ask you क्या एक्सटर्नल फोर्स है, तुम कहोगे है। मैंने कहा कहाँ लग रहा है? Q2 पे लग रहा है। मैंने कहा ठीक है, एक्सटर्नल फोर्स है। फिर मैंने अगला सवाल पूछा, मुझे एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है इससे मतलब नहीं है, मुझे ये बताओ क्या वो वर्क कर रहा है? अबे यहाँ फोर्स तो लग रहा है, लेकिन क्या Q2 displace हुआ क्या? जब Q2 displace नहीं हुआ तो एक्सटर्नल फोर्स ने क्या वर्क किया क्या? जब वर्क नहीं किया तो मैं कह सकता हूं कि एक्सटर्नल फोर्स का वर्क क्या हुआ? जीरो। मैंने कहा इंटरनल फोर्सेस हैं, तुमने कहा है, लेकिन सर सारे कंजर्वेटिव हैं, क्योंकि इंटरनल कौन है? Q1 Q2 के बीच में लगने वाला इलेक्ट्रोस्टैटिक, Q1 Q2 के बीच में लगने वाला इलेक्ट्रोस्टैटिक। मैंने कहा कोई नॉन कंजर्वेटिव फोर्स है क्या? तुमने कहा नहीं है।
तुमने कहा नहीं है। यस और no? Can I say that कि Q1 plus Q2 इस पूरे सिस्टम की total mechanical energy throughout the motion हमेशा क्या रहेगी? कांस्टेंट। क्या समझाना चाह रहा था, समझ आया? लोगों से पूछा जाता है मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन वैलिड है या नहीं है, तो लोग सिर्फ एक्सटर्नल फोर्स देखते हैं। एक्सटर्नल फोर्स लगे या ना लगे वो इंपॉर्टेंट नहीं है, लग रहा है खूब लगे, हमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो सिस्टम को एनर्जी प्रोवाइड ना करे। तो हम कहेंगे जिस पॉइंट पर लग रहा है, जिस पॉइंट पर लग रहा है वो पॉइंट डिस्प्लेस ही नहीं हुआ, तो एक्सटर्नल फोर्स ने यहाँ पे कोई भी वर्क नहीं किया। नोट करो, एक स्टेटमेंट नोट डाउन करना फटाफट। If the work done by external forces, if the work done by external forces and the internal non-conservative forces, and the internal non-conservative forces, if the work done by external forces and the internal non-conservative forces on the given system is zero, on the given system is zero, then the total mechanical energy, then the total mechanical energy of a system, then the total mechanical energy of a system remains conserved. Then the total mechanical energy of a system remains conserved. ऐसे कई सारे सवाल जिसे हम वर्क एनर्जी थ्योरम से सॉल्व करते हैं, उसे हम मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन से भी कर सकते हैं। जैसे कि ये वाला क्वेश्चन आप लोगों ने सॉल्व किया हुआ है कि एक पार्टिकल को कुछ वेलोसिटी दी सो that कि ये स्ट्रिंग जस्ट क्या हो जाए, हॉरिजॉन्टल, और जब ये जस्ट हॉरिजॉन्टल होता है उस पॉइंट पर इसका स्पीड क्या होगा, जीरो। तो मैं वर्क एनर्जी थ्योरम से सॉल्व करता था। किससे? वर्क एनर्जी थ्योरम से। इसी को हम मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन से भी कर सकते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पर बॉल प्लस अर्थ को अपना सिस्टम मान लेता हूँ, बॉल प्लस अर्थ को अपना सिस्टम मान लेता हूँ। तो इस पर एक्सटर्नल फोर्स कौन लग रहा है? टेंशन। mg external है या इंटरनल है? इंटरनल हो गया, क्योंकि मैंने बोला बॉल प्लस अर्थ मेरा क्या है, सिस्टम। अब मानना भी पड़ेगा क्योंकि mg कैसा है force, conservative non conservative, conservative. और जब तुम कंजर्वेटिव फोर्सेस की बात कर रहे हो तो वो इंटरनल फोर्स है। यहाँ पर क्या है, इंटरनल फोर्स। एक बात बताना मुझे, टेंशन लग तो रहा है, लेकिन क्या टेंशन इस सिस्टम को कोई एनर्जी प्रोवाइड कर रहा है? क्या सिस्टम के ऊपर टेंशन का वर्क हो रहा है क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि डिस्प्लेसमेंट टेंजेंशियल है और टेंशन क्या है, रेडियल। तो work done by tension force पूरे सिस्टम पे क्या है, zero. If I will ask you, मैं इस पॉइंट से इस पॉइंट तक क्या मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन लगा सकता हूँ? तुम कहोगे हाँ लगा सकते हैं। मैंने कहा इस पॉइंट पर क्या लिखोगे मैकेनिकल एनर्जी? आप कहोगे kinetic energy mv square. Potential energy लिखनी है, मान लो इसी को मैंने रेफरेंस पॉइंट मान लिया, इसी को अपना रेफरेंस मान लिया, तो इस पॉइंट पर पोटेंशियल एनर्जी क्या लिख दूंगा, जीरो। जब वो इस पॉइंट पे पहुंचा, इस पॉइंट पे आप काइनेटिक एनर्जी क्या लिखोगे, जीरो। लेकिन ये पॉइंट यहाँ से एल डिस्टेंस ऊपर है, तो यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी क्या लिखोगे, mgl। तो यहाँ से v की वैल्यू आ जाती है कितनी, mgl। लेकिन यार मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन लगाते समय हमें बहुत कुछ सोचना पड़ता है, है ना, कि भैया एक्सटर्नल फोर्सेस हैं या नहीं है, हैं तो उनका वर्क हो रहा है या नहीं, इंटरनल फोर्सेस कंजर्वेटिव है या नॉन कंजर्वेटिव। तो ऐसे सवालों में इतना दिमाग क्यों लगाएं, क्योंकि वर्क एनर्जी थ्योरम में ये सब सोचने की जरूरत नहीं है। वर्क एनर्जी थ्योरम लगाते समय we don't care about कि इंटरनल फोर्स कंजर्वेटिव है या नॉन कंजर्वेटिव है, एक्सटर्नल लग रहा है या नहीं लग रहा। वर्क एनर्जी थ्योरम में अपन सीधे सीधे लिखते हैं work done by all the forces equal to change in kinetic energy. तो ऐसे कुछ सवाल जिसे हम मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन से कर भी सकते हैं, फिर भी हम उससे करना प्रेफर नहीं करते, क्योंकि कुछ सवाल तो हो ही सकते हैं जिसमें एक्सटर्नल फोर्सेस का वर्क क्या हो, जीरो, और इंटरनल नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस वहां प्रेजेंट ना हो।
नहीं आया? तो ऐसे कई सारी किताबों में आपको वैसे सवाल जो हमने कभी ना कभी वर्क एनर्जी थ्योरम से सॉल्व किए हों, हो सकता है कि उसी सवाल को उनने किससे किया हो, मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन से, ठीक है। तो लोग कहते हैं this is a alternative solution, लेकिन मैं कहता हूँ एक ही चीज को देखने का एक नया नजरिया है। इक्वेशन वही बनेगी, मैथमेटिकली अगर चेक करो तो ये इक्वेशन वही तो है जो आपकी कहाँ बनी थी, वर्क एनर्जी थ्योरम में। Work done by gravity equals to change in kinetic energy. आगे बढ़ते हैं, अगला एक सवाल लिखना। In the presence of conservative forces, question है, in the presence of conservative forces, potential energy of a particle is defined as x square minus 2x. Potential energy of a particle is defined as x square minus 2x. The particle is moving. The particle is moving along the x-axis and its velocity is 0 at x is equals to 0. The velocity is 0 at x is equals to 0. The mass of a particle is 2 kg. The mass of a particle is 2 kg. Find A part, velocity at x is equals to half meter. B part, the maximum kinetic energy. B part, the maximum kinetic energy. C part, kinetic energy at x is equals to 4 meter. Kinetic energy at x is equals to 4 meter.
टाइम लीजिए एंड ट्राई टू अटेम्प्ट। बताइए क्या हो रहा है। एक पार्टिकल है जो एक्स एक्सिस के अलोंग मूव कर रहा है और अगर आपने उसकी पोटेंशियल एनर्जी डिफाइन कर ही दी है तो इसका मतलब है कि उस पार्टिकल के ऊपर सिर्फ और सिर्फ क्या लग रहे हैं, कंजर्वेटिव फोर्सेस लग रहे हैं। अगर सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस लग रहे हैं तो क्या मैं ये बोल सकता हूँ सिस्टम की मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व होगी? तुमने पोटेंशियल एनर्जी डिफाइन कर दी, उसका मतलब है उस बॉडी के ऊपर सिर्फ और सिर्फ क्या लग रहे हैं, हाँ, कंजर्वेटिव फोर्सेस। मतलब ये लिख लो क्वेश्चन में पार्टिकल पर सिर्फ और सिर्फ कौन से फोर्सेस लग रहे हैं, कंजर्वेटिव फोर्सेस लग रहे हैं। ठीक, देखो ध्यान से, कितने लोगों ने अटेम्प्ट कर लिया? जब भी इस तरीके के प्रोफाइल के क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, और हमसे बोला जाए कि बॉडी के ऊपर सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस ही लग रहे हैं, तो can I say that कि मैकेनिकल एनर्जी क्या रहेगी, कंजर्व। तो आप ऐसे सवालों में इनिशियल वो कंडीशन फाइंड आउट करने की कोशिश करें जो जहां पर आप मैकेनिकल एनर्जी सिस्टम की निकाल पाए। एक बात बताना, क्या मुझे काइनेटिक एनर्जी किस पॉइंट पर पता चल सकती है? क्या x बराबर 0 पर मुझे काइनेटिक एनर्जी पता चल सकती है? कितनी है काइनेटिक एनर्जी? 0। मैं अगर आपसे पूछूं पोटेंशियल एनर्जी कितनी है? 0। Can I say that कि मैकेनिकल एनर्जी एट x बराबर 0 क्या है ये? 0। हाँ या ना? मैंने ये x बराबर 0 पर मैकेनिकल एनर्जी निकाली जरूर है, लेकिन मैं एक स्टेटमेंट बोल सकता हूँ कि मैकेनिकल एनर्जी हर पॉइंट पर ही क्या रहेगी? 0 रहेगी, क्योंकि mechanical energy conserve, mechanical energy change हो रहा है क्या? नहीं हो रहा। तो भले मैंने x बराबर 0 पे निकाल लिया, लेकिन ये जो 0 पर है क्या यही हर पॉइंट पे होगा? होगा। अब जैसे कि अगले सवाल में आपसे पूछा वेलोसिटी एट x बराबर 1/2 बता दो। मैं आपसे ये कहता हूं कि एट x बराबर 1/2 मुझे पोटेंशियल एनर्जी बता दो, बताओ कितनी आ रही है। तो यहाँ पर आप पुट करेंगे 1/2 का whole square minus 2 into x, x की वैल्यू 1/2, तो यार है 1/4 माइनस 1 कितना आ गया? -3/4। Can I say that कि काइनेटिक एनर्जी इस पॉइंट पर, कहां पर? x बराबर हाफ पर, प्लस पोटेंशियल एनर्जी इस पॉइंट पर, kinetic energy plus potential energy 3/4, इन दोनों का सम तुम किसी भी पॉइंट पर निकाल लेना, क्या आना चाहिए? 0, क्योंकि मैकेनिकल एनर्जी क्या है? कंजर्व। अरे नहीं आया समझ? तो एक बात बताओ, क्या मुझे यहाँ से काइनेटिक एनर्जी पता नहीं चल गई? कितनी आ गई? 3/4, और ये होना चाहिए किसके बराबर? Half m v square. तो यहाँ से बेटा v की वैल्यू आ जाएगी मेरे पास कितनी? √3/2 metre per second. This should be the answer of a part. नहीं आया समझ? दोबारा बताऊं क्या? क्या कॉन्सेप्ट क्लियर है? पक्का? ठीक है। नेक्स्ट पूछा गया मैक्सिमम, क्या पूछा गया है? Maximum kinetic energy. मुझे एक बात बताओ, काइनेटिक एनर्जी वहां मैक्सिमम होगी ना जहां पोटेंशियल क्या होगी? मिनिमम, क्योंकि दो एनर्जी का सम कांस्टेंट, एक को मैक्सिमाइज कर रहे हो तो दूसरे को क्या करोगे? मिनिमाइज। तो मैं ये कहूंगा भाई साहब जहां पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम होगी ना वहां काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम होगी। तो मुझे मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी निकालनी है, तो ये मैथ्स का सवाल हो गया। मैंने कहा पोटेंशियल एनर्जी जिस पॉइंट पर भी मैक्सिमम या मिनिमम होगी ना उस पॉइंट पर उसका डेरिवेटिव जीरो होना चाहिए। मैक्सिमम मिनिमम याद है, dy by dx zero होना चाहिए। क्या होना चाहिए? dy by dx zero. Differentiate करो, क्या लिखा? 2x minus 2, x बराबर क्या है? 1। इसका मतलब है x बराबर 1 पर बेटा मेरी पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम होगी, और उस मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू अगर मैं आपसे पूछना चाहूँ तो आप कहेंगे ये x बराबर 1 यहाँ पुट कर दीजिए। 1 पुट किया तो 1 minus 2 that is what -1। क्यों भाई गरीबों कुछ आ रहा है पक्का? अगर काइनेटिक एनर्जी की मैक्सिमम वैल्यू पूछी जाए और मुझे पता है इन दोनों का सम जीरो है, इस केस में इन दोनों का सम क्या है? जीरो, तो मैं कहूंगा 1 जूल। मैं कहूंगा क्या? 1 जूल। कितने लोगों को नहीं आया समझ? और भाई उमंग, -1 कैसे आया? यहाँ से x की वैल्यू 1 पुट करो इसमें, जब 1 पुट करोगे ये 1 स्क्वायर माइनस 2 इंटू 1, तो 1 minus 2 will be what? -1। तो ये है मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी, और ये तो इन दोनों का सम हर पॉइंट पे क्या है? जीरो। आखिरी बार कहाँ समझ आया था तुम्हें? सब आ गया? सी पार्ट बताना, सी पार्ट। काइनेटिक एनर्जी पूछिए x बराबर 4 पे, how will you find the kinetic energy? क्या मैं x बराबर 4 पे पोटेंशियल एनर्जी फाइंड कर लूं? क्या मुझे पता है इस सवाल में, इस गिवन क्वेश्चन में इन दोनों एनर्जी का सम क्या जीरो होना चाहिए? तो जल्दी से बताना, अगर मैं आपसे बोलूं कि पोटेंशियल एनर्जी निकाल दो x बराबर 4, मैंने पुट किया 4 का स्क्वायर माइनस 2 इंटू 4, कितना आया बेटा? 8। काइनेटिक एनर्जी कितनी आई यहाँ से? -8। लेकिन ये तो लोचा है भाई। काइनेटिक एनर्जी कभी भी किसी भी सिस्टम की नेगेटिव नहीं हो सकती, या तो जीरो हो सकती है अगर बैठा है रेस्ट पे, या फिर पॉजिटिव होगी क्योंकि हाफ mv square. लेकिन यहां से ये वैल्यू आ रही है -8, इसका मतलब या तो सवाल गलत है, या फिर कुछ डेटा मिसिंग है, या फिर हम गलत हैं, कुछ तो गड़बड़ है ना यार। -8 कैसे आ गया? ठीक है, let's see, देखते हैं, इसी के लिए सवाल करवाया गया था। ठीक है, मैंने कहा देखना, एक बात पूछना चाहूंगा मैं आपसे, देखते जाइएगा बताते जाइएगा, जहां पर गलत हो वहां पर टोक दीजिएगा। क्या ये सही लिखा है? बहुत बढ़िया। क्या ये सही लिखा है? मैं ये कह सकता हूं ये जो टर्म लिखा है, यस और नो?
क्या अभी सही लिखा है? अगर किसी बॉडी के ऊपर सिर्फ और सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस ही लग रहे हैं तो वो पार्टिकल सिर्फ और सिर्फ उसी इलाके में पाया जा सकता है जिस इलाके में उसकी मैकेनिकल एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी से या तो ज्यादा हो या बराबर। पार्टिकल कभी भी ऐसे इलाके में नहीं पाया जा सकता जिस इलाके में उसकी पोटेंशियल एनर्जी मैकेनिकल एनर्जी से क्या हो जाए, ज्यादा हो जाए। सर समझ कुछ भी नहीं आ रहा, कोई दिक्कत आएगा, अभी आएगा, देखते जाओ। पोटेंशियल एनर्जी का वैल्यू क्या था? अगर मैं तुमसे ये कहूँ कि पोटेंशियल एनर्जी का ग्राफ ड्रॉ कर दो, क्या लगता है कर पाओगे? तुम्हें दिखाई दे रहा है कि अगर इसका ग्राफ ड्रॉ करोगे तो ये ग्राफ ऐसे बनेगा, पैराबोलिक कर्व ओपनिंग अपवर्ड, दो पॉइंट पर कट कर रहा होगा, एक x बराबर 2 पर और एक x बराबर 0 पर। क्या बेटा ये ग्राफ पोटेंशियल एनर्जी का है? अगर मैं आपसे कहूं कि मैकेनिकल एनर्जी का ग्राफ ड्रॉ कर दो, किसका ग्राफ ड्रॉ कर दो? मैकेनिकल एनर्जी का ग्राफ ड्रॉ कर दो। तो एक बात बताना, इस गिवन क्वेश्चन में तो तुम्हारी मैकेनिकल एनर्जी कितनी आई थी? 0। अब मैं ये जानता हूं कि throughout the motion mechanical energy हमेशा क्या है? कांस्टेंट। तो क्या मैं ये कह दूं ये एक्स एक्सिस के अलोंग जो ये हरे कलर की लाइन बनाई है ये मैकेनिकल एनर्जी का ग्राफ? सोचो, आराम से सोचो, यस और नो। मैंने कहा this is like a barrier, this is like a barrier. ये है मैकेनिकल एनर्जी का बैरियर। पार्टिकल जो है उसका उसी रीजन में पाया जा सकता है जिस रीजन में उसकी मैकेनिकल एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी से ज्यादा या बराबर। तो जरा ध्यान से देखना, x बराबर 2 के आगे, x बराबर 2 के आगे क्या इसकी पोटेंशियल एनर्जी मैकेनिकल से ज्यादा हो गई क्या? और x बराबर 0 से पीछे भी क्या ऐसा हो रहा है क्या? तो एक्चुअली में पार्टिकल इसी रीजन में पाया जा सकता है जना। Particle is trapped between the region x बराबर 0। ट्रैप का मतलब समझते हो, फंस गया है 0 और 2 के बीच में। वो 0 2 के बीच में सिर्फ टू एंड फ्रो मोशन कर सकता है ना, वो 2 को क्रॉस करके जा सकता है ना 0 को क्रॉस करके जा सकता है। लोगों ने कहा क्यों नहीं जा सकता? मैंने कहा जैसी 2 पे पहुंचेगा, जैसी कहां पहुंचेगा? 2 पर। मैंने कहा उसकी वेलोसिटी 0 हो जाएगी। तुमने कहा क्यों? मैंने कहा क्योंकि काइनेटिक किसके बराबर हो, सॉरी पोटेंशियल, क्या बोला मैंने? पोटेंशियल किसके बराबर हो जाएगा? मैकेनिकल। और पोटेंशियल अगर मैकेनिकल के बराबर हो गया तो काइनेटिक क्या हो गया? अरे बोलना पड़ेगा, काइनेटिक क्या हो गया? अगर काइनेटिक 0 हो गया तो इस पॉइंट पे स्पीड क्या हो गई? 0। क्या ऐसी कहानी 0 पे भी होगी? तो एक्चुअली में पार्टिकल सिर्फ और सिर्फ अगर एक्स एक्सिस के अलग मोशन कर रहा है तो यहां से इधर जाएगा, यहां से इधर जाएगा और इसी तरीके से हमेशा चलता रहेगा, लेकिन इन बाउंड्रीज को कभी भी क्रॉस नहीं कर पाएगा। तो तुम जब बात कर रहे हो ना x बराबर 4, एक्चुअली पार्टिकल कभी यहां तक पहुंच ही नहीं पाएगा, कभी भी पार्टिकल x बराबर 4 पर पाया ही नहीं जाएगा। पार्टिकल जो है वो सिर्फ और सिर्फ 0 से 2 के बीच में ही पाया जाएगा। क्या लगता है कुछ समझ आया? कभी भी आपके सामने मान लो यहाँ पे डी पार्ट एक और आ जाता, डी पार्ट, क्या डी पार्ट कि range of x in which particle can trap, range of x in which particle can trap। तो मुझे लगता है कि मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ x की वैल्यू 0 से क्या होनी चाहिए, 2 होनी चाहिए। और ये भी गारंटी दे सकता हूँ भाई, these two positions are the extreme positions, इन दो पॉइंट्स पे उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, 0 होगी। तो ऐसे सवाल आपके सामने कई बार पूछे जाएंगे। जैसे अभी तो मैंने बहुत सिंपल सा फंक्शन बना दिया था, आपसे ऐसा फंक्शन कोई भी इक्वेशन दे दी जाएगी और पूछा जाएगा कि बताओ कि पार्टिकल किस इलाके में ट्रैप हो सकता है, तो ये वाली कंडीशन लगा देना, पार्टिकल उसी इलाके में ट्रैप हो सकता है जिस इलाके में उसकी मैकेनिकल एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी से क्या हो, ज्यादा हो या बराबर। क्या डेट है आज, कब स्टार्ट हुआ था WP, कितने लेक्चर हो गए इसके, कुछ आइडिया? 5 लेक्चर, बस 10 हो गए होंगे यार, 9, गलती हो गई। तुम या ना तो तुम आंसर सही देते हो और ना ही तुमसे कोई बात पूछी जाए तो उसका जवाब सही देते हो। 9 को स्टार्ट हुआ था, ठीक। अबे ओ गरीबो, मुंह बंद रखोगे 2 मिनट? ये समझ में आ गया तुम्हें? अरे आया कि नहीं आया? अब देखना यहाँ पर अगला क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जा सकता है।
हाँ क्या बेटा, सी वाले का आंसर ये देंगे कि यहाँ तो कभी पहुंचा ही नहीं है, पार्टिकल कांट बी फाउंड। एक ऑप्शन ये भी लिखा होगा, particle can't be found in the given region, तो we can't calculate. जब पहुंचा ही नहीं तो क्या बात की काइनेटिक एनर्जी। जैसे कि फॉर एग्जांपल देखो ध्यान से, मान लो आपको पोटेंशियल एनर्जी का ग्राफ ऐसे दिया हुआ है, ठीक, और आपको मैकेनिकल एनर्जी का ग्राफ ऐसे, देखो कभी कभी क्या होगा ना, ग्राफ में ऐसे क्रॉस बना देंगे, इसका मतलब समझ जाना, वो क्रॉस बनाने का मतलब आपको ये बताना चाह रहे हैं कि यहाँ से बिल्कुल सीधी लाइन ड्रॉ कर दो, अच्छे से बनाएंगे। तो ये क्रॉस बनाने का मतलब है एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करो, और ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है ना तुम्हारे पास, ये तुम्हें मैकेनिकल एनर्जी बता रहा है। क्या बता रहा है? Mechanical energy. Yellow वाला जो कर्व आपको दिखाई दे रहा है ये मैकेनिकल एनर्जी है, और ये वाला जो कर्व आप देख पा रहे हैं व्हाइट कलर का, ये क्या है? Potential energy. क्या गरीब भाई बंधु सभी को दिखाई दे रहा है क्या? ठीक है, देखते रहिए और आनंद लेते रहिए, कोई समस्या की बात नहीं है। यहाँ पर मैं कुछ पॉइंट्स मार्क कर रहा हूँ, बी केयरफुल, ध्यान से देखना। इस पॉइंट को बोला x1, इस पॉइंट को बोला x2, इस पॉइंट को बोला x3, इस पॉइंट को बोला x4। मतलब वो पॉइंट्स जहां पर पोटेंशियल एनर्जी का कर्व एक्स एक्सिस को कट कर रहा है, मैंने वो पॉइंट मार्क कर दिए, और जहां जहां पे वो मैकेनिकल एनर्जी वाले कर्व को कट कर रहा है उन पॉइंट्स को मार्क कर दिया। ठीक है। इस गिवन पार्टिकल के ऊपर सिर्फ और सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस ही लग रहे हैं, इनके अलावा पार्टिकल के ऊपर कोई भी फोर्स नहीं लग रहा है। आपसे पूछा जा रहा है कि पार्टिकल किस इलाके में पाया जा सकता है, find the region in which particle can be present, या वो इलाका बता दो जिसमें पाया ही नहीं जा सकता है। मैं ये कह सकता हूं this is a barrier, this is a barrier for mechanical energy, this is a barrier for mechanical energy. इस इलाके के नीचे हर जगह होगा, जहां पे पोटेंशियल एनर्जी का कर्व इसके ऊपर चला गया वहां नहीं पाया जा सकता। क्या मैं सही बोल रहा हूं? तो मैं ये कह सकता हूं, ध्यान से देखना, x2 से x3, क्या ये वाला जोन पोटेंशियल एनर्जी क्या मैकेनिकल एनर्जी से ज्यादा है? तो यहाँ नहीं हो सकता, क्योंकि इस रीजन में काइनेटिक एनर्जी नेगेटिव आ जाएगी, जो कि संभव नहीं है। तो मैं यहाँ पर ये बोल सकता हूँ कि पार्टिकल किस रीजन में नहीं पाया जा सकता, 2 से 3, अरे यस और नो, और साथ ही साथ यहाँ 3 से 6 तो पाया जाएगा ना, लेकिन 6 के आगे भी नहीं पाया जा सकता। तो मैं अगर आपसे पूछूं पार्टिकल कहाँ कहाँ पाया जा सकता है, तो मैं बोलूंगा यहाँ पर इसके पीछे की बात नहीं कर रहा हूं, या पीछे की बात करूं तो ऐसे लिखूंगा, ये ग्राफ अगर ऐसे नीचे की तरफ जा रहा हो तो ऐसे लिखूंगा, माइनस इन्फिनिटी से x2, यहाँ क्लोज ब्रैकेट, ये ओपन ब्रैकेट, यूनियन, ये सब आता है तुम लोगों को। x3 से S6, बस यहाँ पे क्लोज। क्या इसके आगे भी यूनियन और कुछ आएगा क्या? नहीं आएगा। इंटरेस्टिंग बात पता है क्या है, ये वाला पार्टिकल जो 3 से लेकर के 6 के बीच में ये ट्रैप हो गया, ये ना तो इसके इधर निकल पाएगा ना ही इसके इधर निकल पाएगा। ये वाला पार्टिकल अगर इस पे काइनेटिक एनर्जी रही तो ऐसे ऑक्सीलेट करता रहेगा ये वाला पार्टिकल, समझ पा रहे हो? और वो पार्टिकल जो x2 के इधर है वो कभी भी x2 वाली लाइन को क्रॉस ही नहीं कर पाए। ये ट्रैप तो नहीं हुआ है, ये इधर माइनस इन्फिनिटी तक जा सकता है, चला जाएगा भाई, घूम करके आ जाएगा, लेकिन जैसे ही x2 पे पहुंचेगा, रुक जाओ बेटा, इसके आगे नहीं जा पाओगे। मतलब जो x2 से x6 के बीच में पार्टिकल है उससे मुलाकात क्या x2 के इधर वाला पार्टिकल कभी कर पाएगा? अगर आपसे सवाल पूछ लिया जाए कि भाई साहब इसको किस वेलोसिटी से फेंका जाए, सवाल तो देखो ट्विस्ट करके ही पूछेंगे, वो एकदम से सीधा तो तुम्हारे सामने वो रखेंगे नहीं, वो पूछेंगे किस वेलोसिटी से फेंकें इस पार्टिकल को कि यहाँ पर एक पार्टिकल बैठा हुआ है इस इलाके में, उससे मुलाकात हो जाए। क्या लिखोगे, क्या मुलाकात हो पाएगी? क्योंकि इधर वाला पार्टिकल कभी भी इस इलाके में नहीं आ पाएगा और इधर वाला पार्टिकल कभी भी इस इलाके में नहीं जा पाएगा, मतलब इनकी मुलाकात नहीं हो पाएगी। अगर मुलाकात कराना चाह रहे, दुखी मत हो, है ना भाई, दुखी हो गए एकदम से, ऐसे इन्हीं की मुलाकात हो रही है, है ना। ठीक है, होगी बेटा होगी, तरीका बताते हैं। हाँ। अगर मुलाकात कराना चाह रहे तो आप एक काम करिए, ये जो बैरियर लगा हुआ है इस बैरियर को ऊपर शिफ्ट कर दीजिए। कहाँ शिफ्ट कर दीजिए? ऊपर। मतलब इस बैरियर को अगर ऊपर शिफ्ट कर दिया तो आपको समझ में आ रहा होगा, अगर ये इस पीक के ऊपर पहुंच गया, इस पीक के ऊपर पहुंच गया तो डेफिनेटली इधर वाले की मुलाकात इधर वाले से हो जाएगी, and they are free to move from here to here, yes और नो। लेकिन इस बैरियर को ऊपर इंटरनल फोर्स तो लिफ्ट नहीं कर पाएंगे। अगर you want to increase the mechanical energy तो आपको उस केस में क्या करना पड़ेगा? एक्सटर्नल फोर्स लगाना पड़ेगा। मतलब बिना एक्सटर्नल फोर्स लगाए डेफिनेटली इधर वाले की मुलाकात इधर से नहीं हो सकती। I hope so कि समझ में आ गया होगा भाई। ठीक है, thank you so much.